नमस्कार, आप देख रहे हैं आरके समाचार। मैं हूं आपके साथ प्राची कुमारी। देश दुनिया की तमाम खबरें जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए आरके समाचार पर। खबर दिखेंगी सच।
घर बैठे ही दिव्यांगों व बुजुर्गों को मिलेगी मतदान की सुविधा। खबर उन्नाव से। आपको बता दें, बुजुर्गों और दिव्यांगों को बूथों पर आने जाने में किसी तरह की कोई परेशानी न हो, इसके लिए निर्वाचन आयोग ने इस बार उन्हें घर से ही मतदान की सुविधा दी है। जिले में चौथे चरण के तहत होने वाले मतदान से पहले आयोग के निर्देश पर 80 वर्ष से अधिक आयु के बुजुर्ग और दिव्यांग घर से ही मतदान कर सकेंगे। इसके लिए निर्वाचन विभाग बुजुर्गों और दिव्यांगों को चिन्हित कर रहा है। चिन्हित बुजुर्ग और दिव्यांग मतदान पार्टियों की मौजूदगी में घर पर ही मतदान करेंगे। मतदान पार्टी में माइक्रो आब्जर्वर व पुलिसकर्मी शामिल रहेंगे जो बूथ तक पहुंचने में असमर्थ हैं। जिला निर्वाचन विभाग के अधिकारियों के अनुसार बुजुर्ग और दिव्यांग मतदाताओं से घर से ही मतदान के लिए सहमत पत्र लिया जा रहा है। अनुमति पत्र मिलने के बाद मतदान पार्टियां तैयार की जाएंगी। वह घर जाकर बैलेट पेपर से मतदान कराएंगी। पारदर्शिता को लेकर इस बार मतदान की प्रक्रिया की वीडियोग्राफी भी होगी। इसमें मतदान को छोड़कर अन्य सभी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी होगी। एक अनुमान के आधार पर जिले में एक हजार बुजुर्ग और दिव्यांग घर से मतदान कर सकेंगे, जबकि अन्य के लिए बूथ पर विशेष इंतजाम किए जाएंगे। चलने में असमर्थ मतदाताओं को बूथ तक पहुंचने की भी व्यवस्था की जाएगी। टीम में होंगे यह लोग शामिल। कर्मी समेत मतदान कर्मी शामिल होंगे। जिला मतदाताओं के घर जाकर मतदान कराने वाली टीम में एक एक माइक्रो आब्जर्वर, एक पुलिस पुलिसन की और गठित होने वाली टीम को मतदान कराने वाली टीम मतदाताओं को पोस्टल बैलेट और विशेष लिफाफा भी उपलब्ध कराएगी। Bureau report Unnao.
चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें, आइकन बेल दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके, जैसे कि प्रत्येक दिन का राशिफल, प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, नई और ताजी खबरें।